Hello friends, welcome my YouTube channel. सेब खाने का सही टाइम और सेब खाने के 10 बेहतरीन फ़ायदे आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, अगर आप सही टाइम पर सेब खाएंगे तो इससे बहुत फ़ायदे पाएंगे और अगर गलत टाइम पर खाएंगे तो पछताएंगे और इससे मिलने वाले फ़ायदे आपको नहीं मिलेंगे। अंग्रेज़ी में कहावत है, an apple a day keep the doctor away. अगर आप एक सेब रोज़ खाएंगे तो आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। ये सिर्फ एक फल नहीं है, बल्कि बीमारियों को हमसे दूर रखने का साधन है। इसमें अनेक पोषक तत्व, विटामिन, खनिज लवण पाए जाते हैं। सबसे पहले हम बताएंगे सेब खाने के 10 बेहतरीन फ़ायदे क्या हैं। हृदय रोग, हार्ट प्रॉब्लम। शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल जमा होने की वजह से ही दिल की बीमारी होती है। सेब कोलेस्ट्रॉल कम करने की क्षमता रखता है। डेली एक सेब का सेवन दिल की बीमारी में फ़ायदा पहुंचाता है। हड्डियों को मजबूत करने में हमारी हेल्प करता है। ये सिर्फ हड्डियों को ही मजबूत नहीं करता, बल्कि उन्हें टूटने से बचाता है। इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अस्थमा से बचाव करते हुए सेब के मीठे टेस्ट का लुत्फ उठाते हुए आप अस्थमा और उसके लक्षणों से बच सकते हैं। अस्थमा से बचाव के लिए इसमें बेजोड़ प्रॉपर्टीज़ होती है। दोस्तों, हम बात करें मजबूत सफ़ेद चमकीले दांतों की, उसके लिए भी ये बेजोड़ है। सेब को खाने से दांत स्ट्रॉन्ग और healthy बनते हैं। सेब में उत्तम गुण पाए जाते हैं। अगर रोज़ाना सेब खाया जाए तो न सिर्फ बॉडी से टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं, बल्कि पाचन क्रिया और रक्त प्रवाह में भी सुधार होता है। दोस्तों, सेब भूलने की बीमारियों में भी फ़ायदेमंद होता है। सेब खाने से दिमाग तेज़ होता है। ये कोशिकाओं को स्वस्थ बनाता है। दिमाग को तेज़ करने के लिए इसको छिलके के साथ ही खाना चाहिए। सेब में कोलेस्ट्रॉल कम करने की क्षमता भी होती है। हमारी बॉडी में एक बैड कोलेस्ट्रॉल होता है और एक गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। ये बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है, जिससे दिल की बीमारी से बचाव होता है। सेब खाने से कैंसर से भी बचाव होता है। सेब एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल्स का एक अच्छा स्रोत है, जो कैंसर को शरीर पर कब्जा करने से रोकता है, कैंसर की कोशिकाओं को नष्ट करता है। सेब पेट, स्तन, लीवर और फेफड़ों के कैंसर को रोकने में भी विशेष रूप से फ़ायदेमंद होता है। मधुमेह पेशेंट के लिए भी सेब खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। वज़न घटाने के लिए भी सेब का खाना उत्तम माना जाता है, क्योंकि इसमें फाइबर काफ़ी मात्रा में मौजूद होता है। इसलिए वज़न घटाने में सेब हमारी काफ़ी ख्याल रखता है। चेहरे की खूबसूरती की बात करें तो उसमें भी सेब खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। सेब खाने से चेहरा खूबसूरत और सॉफ्ट हो जाता है। अब हम बताते हैं Sev kis time khana chahie और किस टाइम नहीं खाना चाहिए। सेब को छिलके के साथ सुबह के टाइम खाना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इसलिए इसको रात में खाने से काफ़ी नुकसान होता है। पेट में गैस बनी रहती है, जो कि health के लिए बिल्कुल सही नहीं है। सेब को रात में खाने की सलाह डॉक्टर भी नहीं देते हैं। आप इसको सुबह के टाइम खा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, दोपहर को खाने के फ़ौरन बाद खाने से या रात में खाने से आपको इससे कोई फ़ायदा नज़र नहीं आएगा, बल्कि नुकसान होगा। अगर आपको सुबह टाइम नहीं मिलता है तो आप इसे लंच के दो तीन घंटे बाद खा सकते हैं। अगर आपकी पाचन क्रिया बहुत स्ट्रॉन्ग है तो आप इसे रात में खा सकते हैं, बट इससे जो फ़ायदे मिलने वाले हैं वो सुबह खाने से ही मिलेंगे। इसलिए आप सेब को सुबह के टाइम खाएं ताकि आपको इसके पूरे पूरे फ़ायदे मिल सकें। healthy रहें, खुश रहें।
अगली वीडियो में हम आपके साथ बहुत इजी तरीके से sab ka murabba बनाने की recipe शेयर करेंगे, जो बहुत गुणकारी होता है। सर्दी गर्मी दोनों में आप उसे खा सकते हैं। अपने हाथों से बनाकर खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। ट्राई कीजिएगा, आई होप आपको पसंद आएगा।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम इसी तरह की वीडियो बनाते रहें और आप लोगों के लिए लाते रहें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। Bye bye.